Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज मध्य प्रदेश सेट पेपर वन में हम देखेंगे Inductive and Deductive Research क्या होता है। ये दोनों ही तरह के रिसर्च में ज़्यादातर मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो, जितनी भी इससे रिलेटेड एक्सपेक्टेड डेफिनेशंस हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, वो सभी इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं।
तो पेपर वन preparation के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें कि 100% सिलेक्शन की मैं आपको गारंटी देती हूँ। इसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें कि स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स हम क्लियर करेंगे। Full syllabus notes, full syllabus mock test, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में आते हैं। All previous year questions with solution and 2000 plus MCQ question bank हम आपको देते हैं, जिसमें कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मिलती है। एंड इसमें से एज इट इज बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स का बहुत इजीली एग्जाम qualify हो जाता है। एंड इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जनरली इसकी फी है थ्री थाउजेंड रुपीज, लेकिन स्टूडेंट्स आज मैं आपको देती हूँ बहुत ही अच्छा डिस्काउंट, यानी कि इस कंप्लीट कोर्स के लिए आपको सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज पे करने होंगे, जिसको कि लगातार एक साल तक आप यूज कर सकते हो। तो आज ही इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करके आप अपना ड्रीम पूरा कर सकते हो। पेपर वन कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप Global Online App को भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बिल्कुल फ्री ऐप है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर के सर्च बार में आपको लिखना है मध्य प्रदेश सेट एग्जाम 2023। देन आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। देन आपको जाना है इसके कंटेंट सेक्शन पर। यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test, 2000 plus MCQ PDF and आपको यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे, जिसमें कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में यहाँ पे video lectures and notes available है। यहाँ पे अगर किसी भी यूनिट पे अगर आप डायरेक्टली क्लिक करते हो तो आपको theory lectures, MCQ lectures, full syllabus notes and test series मिलती है, जो कि डेफिनेटली आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जाम में अच्छा score करने में आपको मदद करेगा।
सो, हमारा आज का टॉपिक है Inductive and Deductive Research approach. ठीक है, इसको हम लोग इंडक्शन एंड डिडक्शन भी बोलते हैं। सो, सबसे पहली चीज़ आप लोगों को ये पता होनी चाहिए कि जो इंडक्टिव अप्रोच होता है इसको हम लोग बॉटम अप अप्रोच भी बोलते हैं। एक क्वेश्चन तो बहुत बार ये एज इट इज पूछा जाता है कि इंडक्टिव अप्रोच जो है वो बॉटम अप काम करती है या टॉप डाउन काम करती है। सो, इंडक्टिव में हम बॉटम अप काम करते हैं। ठीक है, बॉटम अप का मतलब होता है इंडक्टिव, यानी कि अंदर की ओर। ठीक है, सो बॉटम से हम ऊपर की ओर जाते हैं, राइट। एंड दूसरी स्टेटमेंट यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है कि इंडक्टिव के केस में हम लोग स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से किसी जनरलाइज्ड रिजल्ट, ठीक है, या फिर जनरलाइज्ड कंक्लूजन की ओर मूव करते हैं। इस चीज़ को आप लोग याद रख लीजिए। हर एक यूनिवर्सिटी के पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम में ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है कि स्पेसिफिक टू जनरल अगर हम लोग मूव करते हैं तो वो इंडक्टिव है या डिडक्टिव है। तो स्पेसिफिक टू जनरल हमेशा इंडक्टिव अप्रोच होता है, बॉटम अप अप्रोच होता है।
Right? So inductive reasoning moves from specific observation to broad to a broad generalization, and deductive reasoning क्या करता है, इसके ऑपोजिट काम करता है। उसको हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं अभी, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस डायग्राम की हेल्प से बॉटम अप यानी कि नीचे से हम ऊपर की ओर जाएंगे। पहला फेज होता है ऑब्जर्वेशन। यहाँ पे मैंने बताया स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से हम शुरू करते हैं, ठीक है, एंड थ्योरी की तरफ मूव करते हैं। सो, सबसे पहले स्टेप में आता है ऑब्जर्वेशन, उसके बाद आता है pattern, then tentative hypothesis, tentative hypothesis and then theory building, ठीक है। सो ऑब्जर्वेशन की अगर हम लोग बात करते हैं, ये क्या होता है, जैसे कि एक लो कॉस्ट एयरलाइन फ्लाइट होती है, उसका डिले हो जाता है, ठीक है। एक बेसिक सा नॉलेज है, इसका मेन रीजन क्या है वो हमें नहीं पता, हमने सिर्फ अपनी ऑब्जर्वेशन बताई, ठीक है। जैसे एक ऑब्जर्वेशन ये होती है कि एलिफेंट्स जो है वो जिंदा रहने के लिए वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं पूरी तरह से, तो ये हमारी एक छोटी सी ऑब्जर्वेशन है। इसके बाद हम क्या करेंगे, पैटर्न की बात करेंगे, यानी कि हम पैटर्न को ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने एलिफेंट्स वाला आप लोगों को बताया कि एलिफेंट्स जो है वो वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं। इसी एग्जाम्पल को हम लोग लेकर चलते हैं, तो यहाँ पे बोलेंगे हम कि इसके पैटर्न को हमने अगर ध्यान में रखा तो इसमें ये हमने बोला कि जितने भी एनिमल्स होते हैं या जितनी भी लिविंग थिंग्स होती है, जैसे ह्यूमन है, एनिमल्स हैं, ये सभी वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं। अब हम ह्यूमंस हैं, हम लोगों को अगर वाटर नहीं मिलेगा तो हम लोगों को भी डिफ़िकल्टीज होगी बहुत सारी चीज़ों में, ठीक है। तो ये आता है बेसिक ऑब्जर्वेशन से हमने थोड़े से हायर लेवल के पैटर्न को समझने की कोशिश की, ठीक है। नेक्स्ट आता है हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस का मतलब होता है अनुमान लगाना, ठीक है। सो इसका मतलब ये है कि जो बायोलॉजिकल लाइफ होती है, इसमें हम लोगों ने हाइपोथेसिस ये लगाया कि जो भी बायोलॉजिकल लाइफ होती है वो सभी वाटर पे डिपेंडेंट होती है, ठीक है। जैसे कि हमने एयरलाइंस की बात की थी, तो जितने भी लो कॉस्ट एयरलाइंस होते हैं उसकी टिकट हम लोग बोलते हैं कि वो डिले होते रहते हैं। तो यहाँ पे ये बोलेंगे कि लो कॉस्ट है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स तो होंगी ही होंगी, पूरी फैसिलिटीज़ तो वो नहीं देंगे, ठीक है। सस्ती चीज़ का ये बोला जाता है ना कि जनरली सस्ती चीज़ लेते हैं तो कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी ही होगी, वही चीज़ यहाँ हाइपोथेसिस स्टेज में आती है, ठीक है। सो नेक्स्ट आता है हमारे पास थियोरी, यानी कि इसके पीछे कोई ना कोई थियोरी है, कोई ना कोई रीजंस है, इसी वजह से इन सब चीज़ों को हम लोग स्टेप बाय स्टेप यहाँ तक लेकर आए हैं, ठीक है। सो आई होप इस कॉन्सेप्ट से आप लोगों को इस रियल लाइफ एग्जाम्पल से ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो चुकी होंगी। इसके साथ यहाँ पे ये बोला गया है कि inductive reasoning by its very nature Is more open ended and exploratory especially at the beginning. ठीक है, सो जो बिगनिंग में होता है, ये जो पहला स्टेज होता है इस रीजनिंग का, इस रिसर्च के टाइप का, ठीक है, ये बहुत ओपन एंडेड होता है एंड ये एक्सप्लोरेटरी होता है, यानी कि इसी स्टेज पे हम लोग चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, कोई नई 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 चीज़ों को ढूँढने की कोशिश करते हैं। ठीक है, सो इंडक्टिव रीजनिंग के मैंने आप लोगों को यूज़ बता दिए। अब इसके साथ ही अब देखते हैं कि इसके लिमिटेशंस क्या है। So a conclusion drawn on the basis of an inductive method can never be proven, but it can be invalidated. ठीक है, इस तरह के जो रिजल्ट्स होते हैं, इस तरह की जो भी थ्योरीज होती हैं, उनका कोई फाइनल कंक्लूजन कभी भी नहीं आता। ठीक है, लेकिन इस पे हम लोग इसको इनवैलिड प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, आप लोग बस इतना याद रख रख, रख लीजिए कि एग्जाम्पल अगर कभी एग्जाम में दिया होगा कि जहाँ पे हमने पूरा ऑब्जर्वेशन किया, हाइपोथेसिस ले लिए, लेकिन फाइनल कंक्लूजन जो है वो हमारा एक प्रॉपर नहीं था जिस चीज़ की हम डिमांड करते थे, तो वो कौन सा अप्रोच होगा, तो वो इंडक्टिव अप्रोच होता है। ठीक है, सो यहाँ पे अब मैं आप लोगों को आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ एक क्वेश्चन जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सो that आप लोगों को एक आइडिया हो जाए कि किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चंस को प्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पे बोला गया है the reasoning which would be helpful in seeking new knowledge. वो कौन सी रीजनिंग है जहाँ से हम लोग नए नॉलेज को कलेक्ट करने की कोशिश करते हैं, सीक करने की कोशिश करते हैं of facts about the world. यानी कि हमारे पास वर्ल्ड का कोई कोई भी टॉपिक ले लो, पूरे वर्ल्ड में इतने सारी चीज़ें हैं, कोई भी टॉपिक ले लो, उसके थोड़े बहुत फैक्ट्स हमें पता है। ठीक है, उस चीज़ के ऊपर थोड़ा बहुत लिटिल नॉलेज हम लोगों को है। ठीक है, उस लिटिल नॉलेज को हम लोगों ने एनहांस करना है, उस चीज़ पे और नॉलेज हम लोग लेना चाहते हैं, तो कौन सी रीजनिंग यूज होती है, डेमोन्स्ट्रेटिव, डिडक्टिव, इंडक्टिव या फिर नन ऑफ द अबव। तो यहाँ पे वही चीज़ मैंने आप लोगों को बताई है कि हम लोग बेसिक चीज़ों से शुरू करते हैं एंड ज़्यादा नॉलेज कलेक्ट करने तक पहुँच जाते हैं, वो होता है इंडक्टिव। ठीक है, इसको आप लोग याद रखिए बॉटम अप, यानी कि हम लोग पहले बिल्कुल लोअर लेवल पे थे, बिल्कुल कम नॉलेज था हम लोगों को, बॉटम से हम अप में पहुँच गए, यानी कि अब हमारा नॉलेज क्या है वो एनहांस हो गया है, चीज़ों का ज़्यादा नॉलेज हम लोगों को हो गया है। ठीक है, सो इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर है हमारे पास option number three, that is inductive reasoning. ठीक है, सो इंडक्टिव रीजनिंग क्या होता है, इसमें हम क्या करते हैं, जनरल कंक्लूजन को ड्रॉ करते हैं from a set of specific observation. इस चीज़ को भी नोट कर लीजिए कि यहाँ पे हम लोग जनरल ऑब्जर्वेशन को ड्रॉ करते हैं, right. Bottom up approach, bottom up approach होता है ये because it involves widening specific premises out into broader generalization to come up with new theory and knowledge. ठीक है, सो इसीलिए यहाँ पे इंडक्टिव रीजनिंग को यूज किया जाता है।
नेक्स्ट है डिडक्टिव रीजनिंग। ये क्या है? ये टॉप डाउन अप्रोच होता है, यानी कि हम पहले हायर लेवल पे थे, वहाँ से हम नीचे की ओर मूव करते हैं। इसके साथ ही मैं आप लोगों को एक मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट बताती हूँ जो कि एग्जाम में पूछी जाती है, जो कि डिफरेंस भी है इंडक्टिव एंड डिडक्टिव के बीच में। ठीक है, वो ये है कि इंडक्टिव रीजनिंग जो होती है इसमें हम लोग डेवलप करते हैं थ्योरी को। इंडक्टिव के केस में हम लोग थ्योरी को डेवलप करते हैं। ठीक है, एग्जाम में ये भी पूछा जाता है inductive reasoning aims at developing a theory while deductive reasoning aims at testing an existing theory. Deductive में क्या करते हैं हम लोग? टेस्ट करते हैं एग्जिस्टिंग थ्योरी को। ठीक है, यानी कि यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी एक थ्योरी है, पूरा कंक्लूजन है, हम उसको टेस्ट करते हैं कि क्या ये थ्योरी फाइनल है या नहीं है, हम लोग यहाँ से कंफर्मेशन तक जाते हैं, राइट। तो सबसे पहले अगर हम लोग करते हैं थ्योरी है हमारे पास, तो इसका भी एक एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। जैसे कि यहाँ पे प्रीवियस एग्जाम्पल हमने देखा था कि जितनी भी बायोलॉजिकल लाइफ्स होती हैं वो वाटर पे डिपेंडेंट करती है। इस चीज़ का फुल प्रूफ है हमारे पास, ये आता है थ्योरी के अंदर। ठीक है, उसके बाद हम क्या करते हैं, हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करते हैं, हाइपोथेसिस को जनरेट करते हैं। तो इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने बोला कि जितने भी अर्थ पे रहने वाले मैमल्स होते हैं, ठीक है, उन सभी को वाटर की ज़रूरत पड़ती है, जितनी भी लिविंग थिंग्स होती हैं उनको वाटर की ज़रूरत पड़ती है। उसके बाद आते हैं हम ऑब्जर्वेशन में। ऑब्जर्वेशन को एनालिसिस स्टेज भी बोला जाता है। इसमें हम लोग एनालाइज करते हैं या टेस्ट करते हैं डेटा को। ठीक है, तो इसमें हमने क्या बोला कि जितने भी चीज़ें होती हैं, अगेन वही बात है कि वो सभी वाटर पे डिपेंडेंट होती है। अब इसकी कंफर्मेशन हम कैसे करेंगे? इसकी कंफर्मेशन हम ये करेंगे कि जितने भी हमारे ऑब्जर्वेशंस थे, जितनी भी हमारी थ्योरीज थी, अगर वो सभी चीज़ें ट्रू होती हैं, ये सभी चीज़ें अगर ट्रू होती हैं तो हमारा कंक्लूजन जो है वो ऑलवेज ट्रू होगा। ठीक है, सो डिडक्टिव में आपने ये याद रखना है कि अगर ऊपर की सभी स्टेटमेंट्स ट्रू होती हैं तो कंक्लूजन भी हमेशा ट्रू होगा ही होगा। ठीक है, सो इसमें हम लोग जनरल से मोर स्पेसिफिक की तरफ को मूव करते हैं, टॉप से बॉटम की तरफ को मूव करते हैं, राइट। सो इन चीज़ों को आप लोगों ने याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Deductive reasoning is more narrow in nature and concerned with testing and confirming the hypothesis. यानी कि जो भी हमने गेस की थी चीज़ें, जो भी अनुमान हमने लगाए थे, उन चीज़ों को कंफर्म करने पे हमारा मेजर फोकस होता है डिडक्टिव रीजनिंग में। सो एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि अगर मान लीजिए कि हम लोगों ने कोई अनुमान लगाया है किसी के एक पर्टिकुलर चीज़ पे, हम लोग कुछ गेस करते हैं एंड हम चाहते हैं कि अपने इस गेस को हम लोग कंफर्म करें कि क्या हमारा गेस सही था या गलत था, तो हम कौन सी अप्रोच को यूज़ करेंगे? तो इस केस में हम लोग यूज़ करते हैं डिडक्टिव अप्रोच को, राइट। सो आई होप यहाँ पे आप लोगों का इंडक्टिव एंड डिडक्टिव का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है।
सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डिडक्टिव का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किस तरह से पूछा गया था। Which is the most appropriate maxim of deductive method. So यहाँ पे क्वेश्चन देख के कंफ्यूज नहीं होना है कि मैक्सिम का क्या मतलब है। आप लोगों ने डायरेक्टली क्या करना है, डायरेक्टली आप लोगों ने ऑप्शंस पे मूव करना है। सो ऑप्शंस में आप लोग देख कर ही बता सकते हो कि जनरल से स्पेसिफिक की तरफ हमें मूव करना है, दैट मीन्स डिडक्टिव की तरफ हमें जाना है, ठीक है। सो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पे अगेन मैं आप लोगों को बता दूं, observation, generalisation and in theory in case of inductive reasoning. So deductive हमने नीचे लिखा है, यानी कि हम नीचे की तरफ को मूव करते हैं। थियोरी, प्रिडिक्शंस एंड एक्सपेरिमेंट। इसको याद रखने का एक और तरीका मैं बताती हूँ। डिडक्टिव यानी कि हम क्या कर रहे हैं, किसी चीज़ को डिडक्ट कर रहे हैं। डिडक्ट करने का मतलब होता है किसी चीज़ को माइनस कर रहे हैं, किसी चीज़ को हम कम कर रहे हैं, ठीक है। सो डिडक्टिव में प्रॉपर हमारे पास रिजल्ट है, लेकिन फिर भी हम देख रहे हैं कि रिजल्ट आया कैसे, तो प्रॉपर से हम नीचे की तरफ जाते हैं, यानी कि ज़्यादा से कम की तरफ जाते हैं। तो डिडक्टिव कम यानी कि ऊपर से नीचे की ओर जाएंगे। सो आई होप ये ट्रिक आप लोगों को याद रहेगी, समझ आ चुकी होगी। एग्जाम में आप लोग इसी तरह से चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। सो ये एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ जो कि थ्योरी क्वेश्चन है एंड इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को इस वीडियो पर ही मिलेगा। अगर आप लोगों ने ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझा है तो आप लोग इसका आंसर मुझे इजीली दे सकते हो। इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन पे ज़रूर दीजिएगा एंड मुझे बताइएगा कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है या नहीं आई है, या कोई भी टॉपिक में इश्यूज हैं तो वो भी आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हो। सो ये क्वेश्चन है, what is teaching through deductive method, from general to specific, specific to general, easy to difficult या वन ऑफ, वन एंड थ्री, ठीक है। सो बहुत इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर ज़रूर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। एंड इसके अलावा एक चीज़ और मैं मिस कर गई हूँ, that is in deductive method. So जो डिडक्टिव मेथड होता है ना, ये टीचर सेंटर्ड मेथड होता है, ठीक है। ये एक टीचर सेंटर्ड मेथड होता है किसी भी नए कंटेंट को प्रेजेंट करने के लिए। अब टीचर सेंटर्ड मेथड का मतलब होता है कि एक टीचर पे फोकस रहेगा, टीचर क्या पढ़ाना चाहता है, वो कौन सा टॉपिक पढ़ाएगा, क्या मन है उनका, किस मेथड से वो पढ़ाना चाहते हैं, वो एमसीक्यूज़ के थ्रू या वो थियोरी के थ्रू किस तरह से पढ़ाना चाहते हैं, ये सब चीज़ें टीचर पे डिपेंडेंट करती है, स्टूडेंट का इसमें कोई रोल नहीं होता, ठीक है। सो डिडक्टिव मेथड हमेशा टीचर सेंटर्ड मेथड होता है। सो यहाँ पे आप लोग इसका आंसर ज़रूर बताइएगा एंड इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप लोग व्हाट्सएप के थ्रू इस दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। फीस मैं बता चुकी हूँ कि बहुत ही कम है, that is five double nine. And इसके साथ ही हम आपको गारंटी देते हैं कि हमारे इसी कंटेंट से आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी के पीएचडी एग्जाम की बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो एंड फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आप लोग विद इन अ मंथ और टू आप लोग किसी भी यूनिवर्सिटी के एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो, ठीक है। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही। आई होप ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझ आ गया है। So thank you so much for watching this video and I wish you all the very best.